ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति शांति। समकालीन ऐतिहासिक परंपरा में आयुर्वेद और योग के पुनरुद्धारक परम आदरणीय परम पूज्य स्वामी रामदेव जी एवं आयुर्वेद के माध्यम से समस्त मानवीय जगत को, समस्त मानवता को, समस्त प्रजा की सेवा में तत् सदैव तत्पर आचार्य श्री बालकृष्ण जी की सूक्ष्म उपस्थिति को सादर प्रणाम करते हुए परम आदरणीय स्वामी परमार्थ जी, पूज्या दीदी और यहाँ पे उपस्थित सभी हमारे बड़े भाई, बड़ी बहनें और सभी लोगों को सादर नमन करते हुए हम आज यहाँ पर प्राचीन काल में आयुर्वेद के विकास की एक चर्चा करने के लिए उपस्थित हुए हैं। यह आवश्यक इसलिए भी है कि विगत कुछ दिनों से हम लोगों ने यह देखा कि आयुर्वेद को लेके नई नई भ्रांतियां पैदा की जा रही हैं, नए नए विरोधी तत्वों के द्वारा इसको युवाओं के मन में एक ऐसे विचारों को लादने का प्रयास किया जा रहा है जिससे हमारी संस्कृति, हमारे गौरव को नुकसान पहुंच रहा है। इसलिए आज मैं अपने व्याख्यान के द्वारा यह एक प्रयास करूंगा कि ताकि हमारे जो युवा पीढ़ी है, हमारी जो समाज के निचले तबके के लोग हैं और सभी लोग अपनी संस्कृति, अपने गौरव के महत्व को समझें और अपनी महान परंपरा को जानें। हमारा विश्व आज अनेक वैश्विक चुनौतियों का सामना कर रहा है। विगत कुछ वर्षों से हमारे विश्व की जो नई चुनौतियां हैं उसके निस्तारण के लिए प्राचीन भारतीय संस्कृति के महानतम फलकों की ओर लोग अपेक्षा की दृष्टि से निहार रहे हैं और यह विश्व के स्तर पे अगर इस तरह की एक कल्पना जागृत हो रही है तो उसका कहीं न कहीं हमारे प्राचीन इतिहास, प्राचीन गौरव और प्राचीन संस्कृति की देन को हम स्पष्ट रूप से देख पाते हैं। हमारा देश, हमारा हमारी संस्कृति आयुर्वेद के ऊपर और आयुर्वेद की महत्ता को प्राचीन काल से ही आविर्भूत करती दिखाई दे रही है। संसार अब यह जान चुका है कि आयुर्वेद के माध्यम से न केवल मनुष्य के शरीर को निरोगी बनाया जा सकता है, वरन कोरोना जैसी वैश्विक महामारियों के से मुक्ति पाने का भी एक एक विशेष योगदान है। आयुर्वेद के द्वारा हम अपनी गौरवशाली परंपरा को न केवल प्रस्तुत कर रहे हैं, बल्कि मानवता की सेवा में इसकी तत्परता को भी प्रस्तुत करने का एक प्रयास कर रहे हैं। आयुर्वेद की उत्पत्ति को लेके चरक ने और महान महर्षि सुश्रुत ने भी एक अपने सुश्रुत संहिता में और चरक संहिता में यह वर्णन किया है कि आयुर्वेद की उत्पत्ति मानव जाति की उत्पत्ति के साथ ही हुई है। आयुर्वेद हमारे परमपिता परमेश्वर ब्रह्मा जी के द्वारा उत्पन्न हुआ है और ब्रह्मा जी ने इसे प्रजापति को दिया। प्रजापति ने क्रमशः भास्कर, अश्विनी कुमारों और धन्वंतरी को दिया। धन्वंतरी से यह परंपरा आगे बढ़ते हुए अत्रि ऋषि से होते हुए जीवक और उसके बाद महर्षि पतंजलि और चरक चरक की जो परंपरा चली है उसमें उन्होंने कश्मीर के दृढ़बल से लेके अनेक ऐसे महर्षि योगियों के द्वारा आयुर्वेद के विकास का एक क्रम हमको दिखाई देता है। अब आयुर्वेद के ऐतिहासिक व्याख्या की ओर जो हम चलते हैं तो हम पाते हैं कि जैसे जैसे मनुष्य के विकास का क्रम बढ़ता है वैसे वैसे आयुर्वेद के भी विकास का क्रम बढ़ते दिखाई देता है। जैसे विश्व की जो प्राचीन पहली नगरी सभ्यता है सैंधव सभ्यता, उसमें भी हम पुरातात्विक स्रोतों के द्वारा यह पाते हैं कि वहाँ भी आयुर्वेद का प्रभाव प्रकट होता है। जैसे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से हमें यह दिखाई देता है कि वहाँ पे शालाक्य तंत्र के रूप में सलाका जो तांबे और कांसे के एक यंत्र प्राप्त हुए हैं, जिससे कि उस काल में आँखों की चिकित्सा का प्रयास किया जाता था। उसके अतिरिक्त हमें समुद्री फेन, जिसको कैटल फिश के नाम से भी हम जानते हैं, उसके द्वारा भी सैंधव सभ्यता में रोगों का उपचार दिखाई देता है। इसके अलावा हम यह भी देखते हैं कि सैंधव धर्म के अंतर्गत जब योगेश्वर शिव की पूजा की जा रही है तो वहाँ पे भी योगेश्वर शिव के साथ अनेक वनस्पतियों का, अनेक पशुओं का जो चित्र दिखाई देता है या जो वहाँ पे अवशेष प्राप्त होते हैं, उससे यह भी समझ में आता है कि उस काल में आयुर्वेद के महत्व को लोगों ने समझा, लोगों ने जाना और उसका प्रयोग अपने यहाँ किया। दूसरी जो हमारी सबसे महानतम संस्कृति है वैदिक संस्कृति, उस काल में तो आयुर्वेद का भंडार हमें दिखाई देता है। आयुर्वेद के विकास में सबसे प्रमुख योगदान देने वाले अश्विनी कुमारों का ऋग्वेद के प्रथम मंडल से लेकर दसवें मंडल तक अनवरत उनका वर्णन मिलता है। उन 365 सूक्तों में हमें अश्विनी कुमार के मंत्रों और उनके क्रियाकलापों का, उनके उपचार का बृहद वर्णन प्राप्त होता है। अश्विनी कुमार के चमत्कारों को अगर हम देखने जाएं तो सबसे बड़ा चमत्कार दिखाई देता है कि उन्होंने महर्षि दधीची के सिर को काटकर अलग किया और पुनः उसको उसके शरीर पे रख के उन्हें जीवित कर दिया था। यह अपने आप में एक अभूतपूर्व चमत्कार था जो उस काल में और आज के काल में भी संभव दिखाई नहीं देता। यह हमारी आयुर्वेद की अपनी महानता है। इसके अलावा अश्विनी कुमार ने जो वृद्ध च्यवन थे उन्हें युवा बनाने का काम किया। एक नव एक वृद्ध युवती को भी उन्होंने नवयुवती के रूप में परिणत किया। तो अश्विनी कुमार एक महान चिकित्सक के रूप में, महान आयुर्वेदाचार्य के रूप में हमें दिखाई देते हैं। जो जोड़ियों में है वो अकेले नहीं है कि अश्विनी कुमार एक हैं, वो जोड़ियों में हमारे सामने प्रस्तुत होते हैं। उनके शिष्य परंपरा में हमें महाभारत में नकुल सहदेव दिखाई देते हैं, उसी तरह से हमें महर्षि अत्रि दिखाई देते हैं जो उनकी परंपरा को आगे बढ़ाने का कार्य करते हैं। दूसरी ओर हमें धन्वंतरी का भी उल्लेख प्राप्त होता है जो हमारे सामने विष्णु के अंश के रूप में प्रकट होते हैं, जो समुद्र मंथन के द्वारा प्राप्त होते हैं। कहा जाता है कि धन्वंतरी आयुर्वेद के जनक हैं और उन्होंने अपने ज्ञान को आगे बढ़ाते हुए महर्षि सुश्रुत को वह प्रदान किया, जो महर्षि सुश्रुत द्वारा समस्त संसार के लिए उस ज्ञान को लाभान्वित करने का कार्य किया गया। उसके अतिरिक्त हम यह भी देखते हैं कि ऋग्वेद में औषधि सूक्त का भी वर्णन मिलता है, जहाँ पे यह बताया गया है कि किस औषधि का प्रयोग किस रूप में किया जाए, उसका वर्गीकरण किस तरह से किया जाए और उन औषधियों का प्रयोग किस रोग में फलदायी होगा, इसका भी उल्लेख हमें औषधि सूक्त में प्राप्त होता है। इसी प्रकार हम यजुर्वेद का अध्ययन करते हैं तो वहाँ भी हमको आयुर्वेद की अनेक विधाओं का उल्लेख मिलता है, अनेक रोगों से रोगों के उपचार का वर्णन मिलता है और आयुर्वेद के विकास का जो वर्णन हमको यजुर्वेद में मिलता है वह उसकी आगे की विकास यात्रा अथर्ववेद में भी दिखाई देती है। अथर्ववेद का एक उपवेद ही आयुर्वेद है और अथर्ववेद को हम ज़्यादातर आयुर्वेद के रूप में ही जानते हैं, लेकिन अथर्ववेद अथर्वा अंगिरस ऋषि द्वारा लिखा गया और उसमें भी अथर्वा अंगिरस ऋषि भी दो दो व्यक्ति के रूप में दिखाई दे रहे हैं, अथर्वा और अंगिरस, और दोनों ही अपने अपने विधा में पारंगत हैं। जैसे अथर्वा ऋषि जहाँ पे अदृश्य शक्तियों के द्वारा रोगों के उपचार की बात करते हैं, वहीं अंगिरस ऋषि आंतरिक शक्तियों के द्वारा और औषधियों के द्वारा, आहार पद्धतियों के द्वारा लोगों के रोगों का उपचार करते हुए दिखाई देते हैं। ये तो हमारी धार्मिक परंपरा से जुड़े हुए व्यक्ति हैं। इसके अतिरिक्त हमें ऐतिहासिक परंपरा से जुड़े अनेक व्यक्तियों, अनेक महर्षियों का उल्लेख प्राप्त होता है, जिनमें सबसे महान और सबसे प्रमुख जिनका उल्लेख हमें बौद्ध ग्रंथों में, जातक कथाओं में और विनय पिटक में प्राप्त होता है, जो मगध साम्राज्य के निर्माता बिंबिसार के राजवैद्य जीवक थे। उनकी शिक्षा दीक्षा तक्षशिला में हुई, लेकिन उन्होंने जब वो तक्षशिला से शिक्षा प्राप्त करके वापस मगध की ओर आए तो वहां पे आके भगंदर जैसे लाइलाज बीमारी को जो तत्कालीन शासक बिंबिसार को लगा हुआ था और लोगों को लग रहा था कि अब बिंबिसार की मृत्यु हो जाएगी, उन्होंने केवल एक बार औषधि का प्रयोग करके उस भगंदर का इलाज कर दिया था। तो उस काल में एकाएक यह ज्ञान का ज्ञान का प्रकाश होना अपने आप में महत्वपूर्ण होता है। इसके अतिरिक्त उन्होंने तत्कालीन अवंती नरेश चंद्र प्रद्योत को पांडु रोग हो गया था, जिसका इलाज उन्होंने तत्काल जाके कर दिया।
और एक ऐसी नवयुवती थी जो काशी नरेश के दरबार में रहा करती थी, उनको भी आंतों में गांठ पड़ी थी, जिसको उन्होंने शल्य क्रिया के द्वारा उस गांठ को खुलवा के एक उपचार की नई पद्धति का वर्णन किया था। इसके बाद हम यह भी देखते हैं कि मौर्य काल में, जिसका उल्लेख कौटिल्य के अर्थशास्त्र में होता है, अशोक के शिलालेखों में होता है और मेगस्थनीज की इंडिका में होता है, जहाँ पे आयुर्वेद के विकास की एक लंबी श्रृंखला दिखाई देती है, आयुर्वेद की नई नई विधाओं का वर्णन मिलता है। और उस विधा में हम यह देखते हैं कि विष कन्या का उल्लेख मिलना और विष पद्धति के द्वारा, जैसा कि इस समय चल रहा है वैक्सीनेशन की प्रक्रिया, उस तरह उस काल में भी विष को विष के द्वारा मारने की जो वैक्सीनेशन प्रक्रिया थी वह भी दिखाई देती है। और साथ ही साथ अशोक को उस समय एक ऐसा रोग हो गया था जिस कहा जाता है कि तिष्य रक्षिता ने उस रोग को हटाने का बहुत प्रयास किया, लेकिन उस समय के जितने भी वैद्य थे वह भी उस रोग को नहीं हटा पा रहे थे। वह रोग था मुंह से मल का निकलना, मुंह से वो गंदगी निकलना, जिसको सम्राट अशोक बार बार उससे पीड़ित हो रहे थे और वह एक समय तो निराशा के भंवर में डूब गए और उन्होंने अपने पुत्र को बुला लिया कि अब तुम आओ और शासक बन जाओ, लेकिन तिष्य रक्षिता ने हार नहीं मानी और उन्होंने आयुर्वेद के उपचार के द्वारा इस रोग से मुक्ति प्राप्त की, अशोक के अशोक को इस रोग से मुक्ति दिलाई और जिसका परिणाम यह हुआ कि अशोक जैसा महान शासक भारत के सबसे महानतम शासकों में से एक प्राप्त होता है। इसके अतिरिक्त हम यह भी देखते हैं कि महर्षि पतंजलि ने अपने योग सूत्र में और महाभाष्य में आयुर्वेद के विषय में बृहद दृष्टांत प्रस्तुत किया है, जिसके द्वारा तत्कालीन समाज और वर्तमान समाज आज भी लाभान्वित होता जा रहा है। इसके अतिरिक्त एक और महान शख्स का नाम मैं लेना चाहूँगा जो मौर्योत्तर काल में है, सुश्रुत। और हालांकि सुश्रुत परंपरा प्राचीन वेदों से ही चलती आ रही है, इस काल मौर्योत्तर काल में भी आके सुश्रुत की एक परंपरा हमको दिखाई देती है, जिन्होंने अपने ज्ञान के बल पर उस काल में अनेक यंत्रों का आविष्कार किया, सौ परीक्षण का आविष्कार किया। पहले तो सौ परीक्षण नहीं होता था, लेकिन सुश्रुत ने सौ परीक्षण करके, जिसको हम पोस्टमार्टम कहते हैं, वह भी मौर्योत्तर काल में, यानी आज से तकरीबन अढ़ाई हजार साल पहले यह प्रक्रिया हमारे यहाँ चलती रही है। और उन्होंने इस शल्य क्रिया में एक सौ एक यंत्रों का भी प्रयोग किया था, जिसके द्वारा वो अनवरत नए नए परीक्षणों के का कार्य करते थे और नए नए तरीकों से योग आयुर्वेद के द्वारा वो रोगों का उपचार भी करते रहे हैं। और इसी के साथ एक और भी, जैसे कहते हैं कि सर्पदंश से लोगों की अकाल मृत्यु हो जाती थी, तो उस काल में मिलिंद पन्न एक ग्रंथ है, बौद्ध ग्रंथ, जिसमें नागसेन ने ये लिखा था कि सर्पदंश से मुक्ति के लिए हमें आयुर्वेद ही एक ऐसा उपाय है जिसके द्वारा हम सर्पदंश से मृत्यु को प्राप्त नहीं होंगे और उससे बच सकते हैं। तो ऐसी प्राचीन काल में ऐसी अनेक विधाएं हमको दिखाई देती है जो आयुर्वेद के विकास को प्रस्तुत करती है, आयुर्वेद के ज्ञान को दिखाती है और साथ ही साथ अनेक प्रकार के रोगों से निवारण और मुक्ति करती है। जैसे त्रिदोषवात होता है और ऐसे अनेक से रोग हैं जिनका उपचार हमको आयुर्वेद में उस काल में दिखाई देता था। और मध्यकाल में भी ऐसे अनेक आयुर्वेदाचार्य हुए जिन्होंने कि प्राचीन काल की परंपरा को आगे बढ़ाया और साथ ही साथ उन्होंने जितने भी विघ्न बाधाएं आई, खासकर विदेशियों द्वारा जब आक्रमण होता रहा है तो उनको हतोत्साहित किया गया, आयुर्वेद की परंपरा को तोड़ने का प्रयास किया गया, लेकिन वह अपने वैज्ञानिक चिकित्सा पद्धति के द्वारा न केवल ऐसी विघ्न बाधाओं से मुक्ति प्राप्त कर पाए, बल्कि उन्होंने अपने सम्मान को यथावत रखा और आयुर्वेद की महत्ता और गौरव को बढ़ाते रहे हैं। आधुनिक काल में भी अंग्रेजों ने भी एक प्रयास किया था कि आयुर्वेद और योग के क्षेत्र में लोगों के ध्यान को न डाला जाए और लोग एक नई पद्धति जिसको हम आजकल एलोपैथ के रूप में देख पा रहे हैं, उसकी ओर लोगों का ध्यान उन्होंने आकृष्ट कराया था अंग्रेजों ने। और इसका एक, इसका प्रभाव ये हुआ कि आज की युवा पीढ़ी अंग्रेजी दवाओं के चंगुल में फंसती गई और आयुर्वेद से विमुख होती गई। लेकिन आधुनिक काल में और समकालीन इस इतिहास में हम ये पाते हैं कि आचार्य श्री बालकृष्ण जी, स्वामी रामदेव जी ने आयुर्वेद और योग के क्षेत्र में नितांत और महत्वपूर्ण प्रगति की, जिसके द्वारा लोगों को जोड़ने का अपने साथ प्रयास किया है और आज की आधुनिक युवा पीढ़ी भी इस ओर अपने ध्यान को आकृष्ट करती जा रही है। और परिणाम स्वरूप यह बात हमारे सामने आ रहा है कि धीरे धीरे ही सही, लेकिन एक कारवां बन पड़ा है जो योग की ओर, आयुर्वेद की ओर लगातार अपने अपने आप को प्रोत्साहित कर रहा है। इसके बाद, इसके आधार पे हम ये कह सकते हैं कि आयुर्वेद ने न केवल प्राचीन गौरव को अपने साथ रखा, बल्कि उसने भारत की उस महान सांस्कृतिक विरासत जिसको हम वसुधैव कुटुंबकम के नाम से जानते हैं, उसको भी सदा सर्वदा कायम रखा है और इसके द्वारा हम मानवता की सेवा के लिए सदैव तत्पर हैं। अंत में मैं एक श्लोक के द्वारा अपने वाणी को विराम देता हूँ। ओम सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहे तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहे। ओम शांति शांति शांति।